Hello dear students, a very good evening to all my lovely students. तो आज हमारा है प्रैक्टिस सेशन, जहाँ पर हम करने वाले हैं एक पेपर को प्रैक्टिस। जैसे आप लोग बोल रहे थे मैम एक बार हमको समझा दो किस तरीके से हम पेपर को अटेम्प्ट करें, क्या करना है हमको, क्या लिखना है, तो हम आज जो है वही करने वाले हैं। इसके पहले कुछ इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शंस है। जब आज हम बैठे थे मीटिंग के लिए तो हमें पता चला, तो मैंने सोचा अपने बच्चों के साथ में शेयर कर दूं, जो बहुत ज़रूरी है आप लोगों के लिए जानना। तो सबसे पहली बात तो ये है, आप लोगों को आधे घंटे पहले ही अपने सेंटर्स में पहुंच जाना है। वहाँ पर इस बार एक नया सिस्टम निकला है फ्रिस्किंग का। फ्रिस्किंग का मतलब होता है चेकिंग होगी आप लोगों की सर से पाँव तक, आपको सारी के सारी चीज़ें जो भी कैरी कर रहे हो हर एक चीज़ की वहाँ पर चेकिंग होगी। तो ध्यान रखना, अपने साथ में किसी तरीके का चिट, पेपर, कॉपी मटेरियल नहीं ले जाना है आपको। दूसरी बात जो बहुत इंपॉर्टेंट है, जो आपको कई सारे यूट्यूबर्स ने, एजुकेटर्स ने वीडियो बनाकर बता दिया है कि इस बार आप लोगों को 10 मिनट जो है वो एक्स्ट्रा मिलने वाले हैं, यानी आपका पेपर जो है वो ख़त्म हो जाएगा दो बज के दस मिनट पर। जब तक आपने अपनी आंसर शीट सबमिट नहीं कर दी है इवेल्युएटर के पास में, एग्जामिनर के हाथ में, आप वहाँ से उठकर नहीं जा सकते हैं। तो इन बातों का आप लोगों को जो है वो ख़ास ख्याल रखना है। तो अब इसी के साथ बिना वक्त ज़ाया किए, जैसे बच्चों ने बोला कि अभी मैम बोलेगी चलिए आइए आज का सेशन शुरू करते हैं, तो बिल्कुल मैं बोलूँगी कि आज का जो सेशन है वो हम शुरू करने वाले हैं, जो कि हमारा English class 12th का Board Exam के प्रैक्टिस Paper Preparation की हम तैयारी कर रहे हैं। ओके, तो ये हमारा सबसे पहला पेपर है जिसके अंदर आपको इंस्ट्रक्शंस दिए हुए हैं। तो इंस्ट्रक्शंस को भी बच्चों हम जो है वो ध्यान से पढ़ेंगे, लेकिन यहाँ नहीं, यहाँ आप आपके Board Exam में जो पेपर आएगा उसको ध्यान से पढ़ना। यहाँ पर हम लोग वेस्ट नहीं करेंगे अपना टाइम बिल्कुल भी, क्योंकि समय की बहुत पाबंदी है, हमारे पास टाइम कम है, एग्जाम्स जो है वो बहुत ही नज़दीक है। ओके, शुरू करते हैं आज का हमारा पैसेज क्वेश्चन नंबर 1A में जो दिया हुआ है। Okay, Meanwhile, I saw a man standing at a distance with a stick in his hand. As I approached, he appeared spooked due to alarm calls of the leopard. तो ये जो पैसेज हमको दिया हुआ है, हमको क्या करना है, हमको, हाँ शायद कि बिल्कुल आपने सही बोला था कि मैं यही बोलने वाली हूँ। ओके, तो आज जो है वो हम शुरू करेंगे। जैसे मैंने आपको बताया, ये जो पैसेज है, यानी कि ये कौन सा पैसेज है हमारा, ये हमारा सीन पैसेज है बच्चों। कौन सा पैसेज है, ये हमारा सीन पैसेज है, जिसके अंदर हमको दिया है Meanwhile, I saw a man standing at a distance with a stick in his hand. हम एक पेन जो है वो सिलेक्ट कर लेते हैं सबसे पहले यहाँ पर। ओके।
Done. Okay, we greeted each other. He was Raju Iskape from Pitazari. तो जो हमारे राइटर है वो बोलते हैं इनसे मिले थे वो। He had come to collect logs but retreated due to the leopards movement. तो यानी कि वहाँ पर राजू जो है वो आया था, कुछ लकड़ियों को लेकर जाने के लिए आया था और उसी बीच में उसको जो है हमारे राइटर मिल गए। अब उन्हें पता चला राजू जो है वो पिटजारी को बिलोंग करता है, जो कि एक गाँव का नाम है। राजू जो है जब उम्बरजरा के जंगलों में हमारे राइटर को घूमता हुआ देखता है तो सुनकर काफ़ी ज़्यादा अमेज हो जाता है। The heaven for tigers, leopards and sloth bears, यानी कि उम्बरजरा के जंगल में सबसे ज़्यादा जो मिलते हैं वो है tiger, leopards and sloth bears. We stopped under a kusum tree to a break, यानी कि हम एक झाड़ के नीचे रुक गए थे एक ब्रेक लेने के लिए। We both felt a bit relaxed. Now we were four eyes, four hands with a stick. Then we both resumed our walking tour. तो हमने ये जो चैप्टर है वो ऑलरेडी क्या किया है बच्चों, हमने ऑलरेडी इस चैप्टर को किया हुआ है। हम अभी जाएंगे देखेंगे कि इसके जो क्वेश्चंस है वो किस प्रकार पूछे जाते हैं, क्योंकि मैंने आपको बोला समय की थोड़ी सी पाबंदी है, पूरे के पूरा पैसेज हम यहाँ पर नहीं पढ़ेंगे, हम बढ़ते हैं सीधा सीधा अपने क्वेश्चन की तरफ। तो क्वेश्चन नंबर ए वन जो कि आता है ग्लोबल अंडरस्टैंडिंग, जो कि आता है हमको हमारे टेक्स्ट बुक में से ही पूछा जाता है, सॉरी हमारे पैसेज में से ही पूछा जाता है। तो हम क्या करेंगे, इंपॉर्टेंट वर्ड्स को कैसे पहचानेंगे हम, तो बेसिकली आपको यहाँ पर उसके लिए ध्यान देना होगा हमारे पैसेज के ऊपर। अगर हमने पूरा पैसेज करना शुरू किया तो एक घंटे का लेक्चर जो होगा वो तीन घंटे तक चला जाएगा, ठीक है। तो आप यहाँ पर किन चीज़ों का ख्याल रखेंगे, एक बार पैसेज के ऊपर ध्यान दे देंगे जो आपको लगता है कहीं ना कहीं ऐसा कोई वर्ड आया है, जैसे कि यहाँ पर हेस्टिली करके वर्ड दिया हुआ है, डस्की ट्रेल करके वर्ड दिया हुआ है, ये इंपॉर्टेंट वर्ड से आप इन वर्ड्स को क्या करेंगे, मार्क कर देंगे। ओके, अब आपको बताना है state whether the following statements are true और false. In the jungle the writer had met Raju from Umbarzara. अब आपको आंसर देना है सही है या गलत है। तो आप मुझे बताइए ये जो पैसेज हमको दिया गया है इस पैसेज में जो है आप बताइए राजू जो है वो कहाँ पर था। राजू जो है वो पिटजारी विलेज को बिलोंग करता था, उम्बरजरा तो एक जंगल है तो वो उसको बिलोंग नहीं करता था। तो यहाँ पर आप इसका आंसर जो है वो फॉल्स लिखेंगे। सेकेंड क्वेश्चन आपको बोलता है the writer had a bag carrying a camera and a bag carrying tiffin. तो यहाँ पर कहाँ पर मेंशन किया हुआ है, हम देखेंगे राइटर के पास कहाँ पर बैग और टिफिन दिया हुआ है, हम उसको ढूंढेंगे। ओके, राइटर जो है उसके पास दो बैग थे, ये तो हम भी जानते हैं, एक टिफ़िन के लिए था और एक जो बैग था उसका वो कैमरा कैरी करने के लिए था। तो इसका जो आंसर है वो दिया है आपको यहाँ पर। I had two bags with me, the Shabnam bag have the camera and the other was a small colourful handmade bag used in villages to carry tiffin. तो यहाँ पर हमारा ये स्टेटमेंट जो है वो प्रूव हो जाता है कि ये जो स्टेटमेंट है वो क्या है, सही है। So the second answer is true.
No, you all cannot mark with your pen, but at, at least with your pencil you can put a small mark on your question paper, a small mark on your question paper. ठीक है, तो आप ज़्यादा मार्किंग उसके ऊपर नहीं करेंगे, स्मॉल मार्क जो कि आपको ध्यान से दिखाई दे दे। Okay, moving ahead with the next question, describe the bags that were carried by the writer. अब ये जो बैग्स को हमको डिस्क्राइब करना है तो ये हम कैसे डिस्क्राइब करेंगे, तो इसका आंसर जो है हमने यहाँ पर लिखा है। Okay, the writer was carrying two bags, जैसे कि वहाँ पर दिया हुआ है। One was a Shabnam bag that contained camera, the other bag was a small colourful handmade bag used in villages. It contained the tiffin that had some left over food. तो इस तरीके से आपने उन बैग्स के क्या कर दिए, डिस्क्रिप्शन जो है वो दे दिए। सिर्फ फॉर्मेट बनाने के आपको मार्क्स नहीं मिलते हैं बच्चों, तो फॉर्मेट बना दिया अगर आपने एक मार्क मिलेगा, उससे ज़्यादा क्या हो जाएगा। एक मार्क के लिए हम थोड़ी कोई क्वेश्चन को अटेम्प्ट करते हैं, राइट। चार मार्क्स के लिए करना है तो हिम्मत करो, चार मार्क्स के लिए अटेम्प्ट करो, सिर्फ एक मार्क के लिए अटेम्प्ट मत करो। Okay, next question that we have is, good heavens I was lost, explain the circumstances that evoke such reaction from the writer. यानी कि राइटर यहाँ पर क्या बोलता है, मैं जो है वो रास्ता क्या हो चुका हूँ, भूल चुका हूँ, घूम गया हूँ मैं इस रास्ते में। तो यहाँ पर हमको एक्सप्लेन करना है कि कौन सी ऐसी सिचुएशन आ पड़ी थी जिसके अंदर राइटर ने ये बात कही थी। तो राइटर ने कब कहा था, after parting with Raju. Parting का मतलब होता है जब उन दोनों के रास्ते जो है वो अलग हो गए थे। Writer followed the markings of the forest development corporation, यानी कि राइटर ने कौन सा रास्ता अपनाया जहाँ पर फॉरेस्ट डेवलपमेंट कॉरपोरेशन की तरफ से क्या होता है, कहीं ना कहीं रास्ते के ऊपर निशानी जो है वो बनी होती है। लेकिन धीरे धीरे क्या हो गया, जैसे ही वो हिलॉक के पास चला गया, राइटर जो है उसको वो फाइंड अ ट्रेल, यानी कि वो जो निशानियाँ बनी थी वो क्या हो गई, खो चुकी थी। Another dusky trail followed by the writer also vanished after a while. और इसी तरीके से जब वो धूल मिट्टी के रास्ते से होते हुए गुजरा तो वहां पर भी क्या हो चुका था, वो सारी निशानियां जो है वो दिखाई नहीं दे रही थी। Okay, another dusky trail followed by the writer also vanished after a while. To add to his miseries, the sun was about to set in a short while. यानी कि अब इसी के साथ साथ अब जैसे हम कहते हैं ना, एक तो कड़की ऊपर से आटा गीला, तो यहाँ पर वही हो गया, to add to his miseries, यानी कि ऑलरेडी बेचारा रास्ता भटक चुका था, अब उसके साथ साथ उसके साथ में क्या हुआ, सूरज जो है वो डूबने के लिए आ चुका था, यानी अंधेरा होना शुरू होने वाला था। This meant that the writer would soon be in the dark jungle all by himself, यानी कि रास्ता भी भटक चुका है, अब अंधेरा भी होने वाला है, तो उसको समझ में नहीं आएगा किस तरफ जाना है, इसलिए वो और परेशान हो गया था। और उस परेशानी में ही राइटर जो है उसने वो वर्ड्स जो है वो उसको बोला था, क्या, good heavens I am lost. How to find meanings and synonyms, for that you have to work on your vocabulary बच्चा। जो भी आपके टेक्स्ट बुक के चैप्टर्स दिए हैं उन सारे चैप्टर्स में से जितने हार्ड वर्ड्स होते हैं उसको आपको मार्क करके उनके मीनिंग जो है वो लिख कर रखने होते हैं। इसका यही तरीका है कि हम अपने वोकेबुलरी के अंदर वर्ड्स जो है वो ऐड करते जाएं। Okay.
नहीं मैम किसी की रिश्तेदार तो नहीं है, बट मुझे जो क्वेश्चन सबसे ज़्यादा नीचे आते हुए दिख जाते हैं तो मैं उसका रिप्लाई कर देती हूँ। यस, थियरी पेपर में फुल मार्क्स कभी नहीं मिलते हैं, we all know that. Okay, next moving ahead to the next question, personal response. याद रखना मैंने आप लोगों को समझाया है बच्चों, पर्सनल रिस्पॉन्स में आपको पूरे मार्क्स मिलने के चांसेस होते हैं, क्योंकि यहाँ पर आंसर सही या गलत नहीं होता है, ये हमारा खुद का ओपिनियन जो है वो होता है। पेपर प्रेजेंटेशन टिप्स ये हम देंगे आपको इस लेक्चर के बाद, अभी नहीं। नहीं मैं किसी की रिश्तेदार नहीं हूँ, आप सारे मेरे स्टूडेंट्स हो। ओके, तो सारे के सारे मेरे रिश्तेदार हैं, सारे के सारे मेरे स्टूडेंट्स हैं, रिश्ते में हम आपके टीचर लगते हैं, ठीक है। ओके, अगर हमारे सब क्वेश्चंस ग्रामेटिकल करेक्ट है तो क्या हमें फुल मार्क्स मिले, फुल चार मार्क्स मिलेंगे क्या इंटरव्यू में? बच्चों अगर ग्रामेटिकली भी आप करेक्ट होते हो तो फोर मार्क्स में से आपको बेस्ट मार्क्स जो मिलता है वो होता है three point five, three point five. Vocabulary का मतलब होता है आप और वर्ड्स सीखो, नए नए वर्ड्स को सीखो, ठीक है। That is what we mean by question vocabulary. बच्चों मैंने सिक्सटी प्लस जो बोला था ना, सिक्सटी प्लस का मतलब सेवेंटी प्लस भी उसके अंदर इंक्लूड होता है। मेरा ऑलरेडी एक लेक्चर जो है वो कल अपलोड हो चुका है, आप उस लेक्चर को देख लीजिए, पूरी तरीके से आप समझ। वीडियो क्लियर नहीं है, I guess there is no problem as such, आपके कुछ इंटरनेट का इशू होगा। सारे ग्रामर के ऊपर वीडियो ऑलरेडी हमारे सर विजय सालुंके सर ने हमारे चैनल पर बनाए हैं बच्चों, एक बार प्लीज़ उनको देख लो, बहुत ही आसान तरीके से उन्होंने समझाया है, तो आप लोगों के लिए ईजी हो जाएगा। Okay okay coming back to our topic, जैसे कि पर्सनल रिस्पॉन्स के ऊपर मैंने आपको बोला है आपका अपना ओपिनियन व्यू होता है, कोई यहाँ पर गलत या सही नहीं होता है, ठीक है। तो the writer had some food left in his tiffin yet he did not feel like eating, यानी कि राइटर के पास टिफिन में कुछ खाना अभी भी बचा हुआ था लेकिन उसने उस खाना को नहीं खाया। तो अब आपको पूछा जा रहा है क्या लाइफ में आपके साथ कभी ऐसा एक्सपीरियंस आपने किया है कि आपको, आप किसी परेशानी में हो, तकलीफ में हो और आप खाना जो है वो नहीं खा रहे हो, मन नहीं कर रहा है, तो अगर ऐसा कोई है तो आपको अपना इंसिडेंट बताना है। तो सिंपल सा आपने क्या किया है, आपने यहाँ पर इंसिडेंट बताया है। हमारे वेकेशंस थे टेंथ स्टैंडर्ड के बाद में, आप एक शॉर्ट ट्रिप प्लान किया था आपने Matheran. I had decided to wake up early to prepare bhel so as to relish it on a way to Matheran in the iconic toy train. तो यानी कि आपने क्या बताया, आपने अपना एक ओपिनियन दे दिया यहाँ पर कि हाँ कभी मेरे साथ भी लाइफ में ऐसा हुआ था, तो आपने एक इंसिडेंट यहाँ पर क्या कर दिया है, शेयर कर दिया है, जिसके अंदर आप बोल रहे हैं कि हमने प्लान किया था टेंथ की वेकेशंस के बाद कि हम क्या करेंगे, हम ट्रिप पर जाएंगे। तो आप ट्रिप के लिए चले जाते हैं माथेरान। आप सोचते हैं सुबह सुबह जल्दी उठूंगा और अपने सारे दोस्तों के लिए भेल बनाऊंगा और जो टॉय ट्रेन है उसमें बैठ कर निकल जाऊंगा। जैसे ही आप स्टेशन पहुंचते हो तो आपको वहाँ जाकर क्या पता चलता है कि टॉय ट्रेन जो है वो तो बंद है, ऑपरेशनल है ही नहीं। तो आपको अब क्या करना पड़ेगा, चलकर जाना पड़ेगा। तो अब वो चलकर जो जाना पड़ेगा उस वक्त आपको बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगा। क्यों? क्योंकि आपने इरादा बनाया था अपने सारे क्लासमेट्स के साथ आप मिलकर क्या करेंगे, उस भेल को जो आपने बनाया है उसको आप क्या करेंगे, शेयर करेंगे। लेकिन क्योंकि आप वो नहीं कर पाए, इसीलिए आपके पास आपने ब्रेकफास्ट को स्किप कर दिया और आपका खाना खाने का मन या फिर ब्रेकफास्ट खाने का मन जो है वो बिल्कुल भी नहीं था। नंदिनी, बिल्कुल डरने की ज़रूरत नहीं है ग्रामर में। आपने अगर ग्रामर को अच्छे से सीख लिया है, उसके रूल्स एंड रेगुलेशन समझ लिए हैं, तो एक मार्क के लिए डरने की ज़रूरत ही नहीं है। Okay, coming back to the question. अब आता है हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन जो हमको बोलता है Raju was amazed at my solitary visits to Umbar Zara. अब begin the sentence with the words my solitary. अब यहाँ पर क्या दिया हुआ है, ये आपकी लैंग्वेज स्टडी है, सेंटेंस दिया है, आपको रीराइट करना है सेंटेंस को और आपको क्या करना है, माई सॉलिटरी से शुरू करना है। तो Raju was amazed at my solitary visits to Umbar Zara. तो इसका सोल्यूशन हमने यहाँ पर लिखा है, क्या किया है हमने, ओके, आपने यहाँ पर मेंशन किया है my solitary visits to Umbar Zara amazed Raju, my solitary visits to Umbar Zara amazed Raju. Sikandar क्या है, रिपीट कर दूँ बच्चा, आप मुझे बताएंगे तो मैं आपके लिए रिपीट कर सकती हूँ। अप्रिसिएशन में कौन से पोएम आने के ज़्यादा चांसेस है बच्चों? अप्रिसिएशन कोई भी पोएम आ सकती है, लेकिन द इंच केप रॉक जो है वो थोड़ा अच्छे से समझ लेना। इंच केप रॉक बड़ी अच्छी पोएम है, थोड़ा सा उसकी प्रैक्टिस आप लोग अच्छे से कर लीजिए। Okay, next question is he appeared spooked due to the alarm calls of the leopard. अब आपको इसके ऊपर एक डब्ल्यू एच क्वेश्चन ऐसा फ्रेम करना है, जो क्वेश्चन आप फ्रेम करोगे उससे ये जो अंडरलाइन सेंटेंस है ये उसका आंसर जो है वो बनना चाहिए। तो he appeared spooked due to the alarm calls of the leopard. तो यहाँ पर आप उसको किस तरीके से लिखेंगे कि वो उसका आंसर बन जाए, why did he appear spooked. जब आप क्वेश्चन पूछते हो why did he appear spooked, तो यहाँ पर उसका आंसर है he appeared spooked due to the alarm calls of the leopard. तो इस तरीके से आपने अंडरलाइन वर्ड्स को आंसर बनाते हुए डब्ल्यू एच टाइप क्वेश्चन जो है वो फ्रेम कर दिया है। Can we solve passage section at last? Start the paper from the end, that is the novel. Vocabulary कहाँ से एग्जाम में आता है? बेटा टेक्स्ट बुक्स जो होती है उसी के अंदर के जो वर्ड्स होते हैं उसी को आप मार्क कर दो और उसी को समझने की कोशिश तभी आएगा। पैरे पैराग्राफ पैसेज कहीं से भी आ सकता है बच्चों, हमको बताकर थोड़ी आता है। बॉल पेन, बॉल पेन और gel pen, ball pen, what kind of question is. Spelling mistakes में मार्क्स कटेंगे, स्पेलिंग्स को अच्छे से लिख लो, नहीं कटेंगे।
पूरा सिलेबस कंप्लीट किया, थैंक्स मैम, वेलकम। चलो बिना वक्त ज़ाया किए हम अभी स्टार्ट करेंगे, हमारे पैसेज से दूर हो जाते हैं हम सारी बातें करने में। अच्छा, जो भी इसके अंदर ग्रामर सेक्शंस होंगे वो ग्रामर सेक्शंस जो है वो कम्प्लीटली आपको विजय सालुंके सर जो है वही समझाएंगे, क्योंकि तभी आपको बहुत अच्छे से पेपर सॉल्व करने के टाइम पे क्या टेक्निक अप्लाई करनी है वो समझ में आएगा। तो हमारे विजय सर जब आपका सेशन लेंगे तो वो आपको ग्रामर के सारे पार्ट बता देंगे। ओके, अभी जो आता है write the antonyms for the for the following from the passage. तो एक है एडवांस्ड, दूसरा है स्लगिशली। तो इनके हमको एटोनिम्स यानी कि अपोजिट वर्ड्स जो है वो लिखने हैं। तो यहाँ पर एडवांस का रिट्रीटेड आता है और स्लगिशली का जो अपोजिट दिया है वो आता है हैस्टिली। ओके, अब अगर अब अगर हम फिर से देखें तो यहाँ पर आगे भी आपका ग्रामर ही दिया हुआ है, ठीक है। तो ग्रामर आपका जो है वो कंप्लीट करवाएंगे विजय सर। यहाँ पर आपको सेंटेंस को ट्रांसफॉर्म करना है, किस तरीके से मॉडल ऑक्सिलरी का इस्तेमाल करके आपको सेंटेंस को वापस से लिखना है, डिग्री ऑफ कंपैरिजन का इस्तेमाल करना है, कंपैरेटिव करना है। Few people are are as careful as Sameer, तो यहाँ पर आप डिग्री ऑफ कंपैरिजन कंपैरेटिव का इस्तेमाल करेंगे। नॉवेल सेक्शन से स्टार्ट कर सकते हैं। No digital watches are allowed in your board exams, sorry for that, but you can not carry your board your this digital watches with you. Seize कर लेंगे, कॉपी केस बना देंगे, कॉपी केस नहीं कर बनना है हमको, हमको एग्जाम से बैन नहीं होना है। हम लोग बहुत अच्छे बच्चे हैं, हम पढ़ाई करके जाते हैं, कम मार्क्स लेकर आएंगे लेकिन कॉपी करके पास नहीं होंगे। ये चीज़ आप लोगों को याद रखना है। Okay, coming back to this, फिर आपको सेंटेंस में एरर जो है वो स्पॉट करना है कि कहाँ पर एरर दिया हुआ है। तो all the grammatical aspect will be taken care by our Vijay sir who is going to take the grammar portion. Okay, moving on to the next part. So here we have unseen passage with us. Unseen passage है, थोड़ा सा हमको यहाँ पर ध्यान जो है वो देना पड़ेगा, क्योंकि मैं हमेशा बोलती हूँ अनसीन पैसेज को कैसे सॉल्व करने का। अनसीन पैसेज को सॉल्व करने की टेक्निक क्या है, पहले क्वेश्चंस को पढ़ो उसके बाद पैसेज को पढ़ो, तो हमको पैसेज का सेंट्रल आइडिया मिल जाता है। चलो पढ़ते हैं हम हमारे क्वेश्चंस को। Arrange the following events of how Michael was successful in catching more fish in the order of their occurrence. यानी कि हमको यहाँ पर क्या करना है कि ये जितने भी इवेंट्स दिए हैं पैसेज में उसका जो सीक्वेंस है वो हमको क्या करना है, बनाना है। तो कहीं ना कहीं एक छोटा सा आइडिया मिल गया कि इसमें कोई माइकल है जो कि मच्छी पकड़ने के लिए जाता है, किस तरीके से मच्छी को पकड़ता है, उसका एक सीक्वेंस इसके अंदर पूरी स्टोरी में दिया हुआ है, ठीक है। अब यहाँ पर दूसरा क्वेश्चन हमको बोलता है read the passage carefully and say whether the following statements about Michael Dell are true और फॉल्स। तो ये तो हमको तभी पता चलेगा जब हम पैसेज को पढ़ेंगे। Mention the details that the writer gives about Michael's family in the extract, यानी कि ये पैसेज में माइकल की और उसकी फैमिली के ऊपर डिटेल्स दी हुई है। Michael says if you think you have a good idea try, do you agree disagree, explain your view in detail. ये हमारा पर्सनल ओपिनियन है। तो चलो पैसेज को हम लोग एक बार पढ़ लेते हैं, अनसीन पैसेज को। ओके।
One afternoon in 1977, as his parents and two brothers fished in the Gulf of Mexico, 12-year-old Michael Dell sat on the beach, painstakingly putting together a trot line, a maze of ropes to which several fish hooks could be attached. You are wasting your time, the rest of the family called to Michael as they pulled in a fish, grab a pole and join in the fun. Michael kept working. It was dinner time when he finished and everyone else was ready to call it a day. Okay, अब यहाँ पर जो है ये एक दोपहर की बात चल रही है, यहाँ पर ये एक दोपहर की बात चल रही है। It is about an afternoon in the year 1977, जब माइकल अपने पेरेंट्स और अपने ब्रदर्स के साथ, दो भाइयों के साथ में गल्फ ऑफ मैक्सिको पे बैठा था, जो कि माइकल की एज यहाँ पर बताई है कितनी थी, 12 ईयर ओल्ड थी। वो एक बीच पर बैठा था और बड़े ही तकलीफों के साथ क्या कर रहा था, अपना रूटीन वर्क जो है वो कर रहा था। Putting together a trot line, a maze of ropes, यानी कि जो जाला बिछाते हैं मच्छी पकड़ने के लिए वो बिछा रहा था, ताकि उससे which which several fish hooks could be attach, जिससे कि बहुत सारी मच्छियों को पकड़ सकता है। तो you are wasting your time, the rest of the family call to Michael. तो सब माइकल को बोलते हैं तुम अपना वक्त जो है वो ज़ाया कर रहे हो, वेस्ट कर रहे हो, और इसी के साथ साथ उसको बोलते हैं grab a pole and join in the fun, हमारे साथ आओ, यहाँ पर एंजॉय करो। Okay, Michael kept working. It was dinner time when he finished and everyone else was ready to call it a day. तो माइकल जो है वो अपना काम किए जा रहा है, पूरा दिन बीत चुका है, वो अपना काम कंप्लीट करता है और फिर आता है। Still the youngster cast the trot line far into the water, anchoring it to a stick that he plunged deep in the sand. Over dinner, his family teased young Michael about coming away empty-handed, but afterwards Michael reeled in his trot line and on the hooks were more fish than the others had caught all together. यानी कि माइकल ने जो इतनी मेहनत की है, इतनी मेहनत की है, इतनी मेहनत करने के बाद क्या होता है, घर वाले तो मजाक उड़ा रहे, देखो तुम तो खाली हाथ आ चुके हो, लेकिन वो रात भर मेहनत करके क्या करता है, जितनी सबने मिलाकर भी मच्छी नहीं पकड़ी थी उससे कई ज़्यादा जो है वो माइकल जो है उसने अकेले ने फिश जो है वो पकड़ी थी। Okay, Michael Dell has always been fond of saying if you think you have a good idea try it. तो माइकल डेल जो है वो हमेशा क्या बोलते हैं, अगर तुमको लगता है तुम्हारे पास एक अच्छा आइडिया है तो क्या करना चाहिए, ट्राई करना चाहिए, अपने उस आइडिया को ट्राई करो। And today at 29 he had discovered the power of another good idea that has helped him rise in just a few years from teen to tycoon. यानी कि और 20 साल में क्या हुआ, उसके लाइफ की पूरी जर्नी जो है वो चेंज हो गई, फ्रॉम टीन टू टाइकून, यानी कि बहुत बड़ा बिजनेसमैन बन गया। He has become the fourth largest manufacturer of personal computers in America and the youngest man ever to head Fortune 500 corporation. यानी कि पूरी दुनिया में क्या हो गया, ये पर्सनल कंप्यूटर्स में मैन्युफैक्चरर है फोर्थ लार्जेस्ट नंबर पर, कहाँ पर, अमेरिका में, और सबसे यंगेस्ट मैन है जो फॉर्चून 500 कंपनीज में आता है। ये जो हम माइकल डेल की बात कर रहे हैं, ये डेल कंपनी के ओनर्स की बात कर रहे हैं बच्चों हम। Okay, Growing up in Houston, Texas, Michael and his two brothers were imbued by their parents, Alexander and Lauren. तो यहाँ पर माइकल के किसका नाम दिया है, उसके brothers were imbued by their parents, Alexander and Lauren, उसके पेरेंट्स का नाम है। He an orthodontist, she a stock broker. यानी फादर जो थे वो ऑर्थोडोंटिस्ट थे और मदर जो है वो stock broker. With a desire to learn and the drive to work hard, even so, stories about the middle boy began to be told early. Like the time a saleswoman came asking to speak to Mr. Michael Dell about his getting a high school equivalency diploma, moments later, 8-year-old Michael was explaining that he thought it might be a good idea to get high school out of the way. यानी अपनी लाइफ में उसने सोच लिया हाई स्कूल की पढ़ाई को दूर रखी जाए और तुमको जो सही लगता है, अच्छा आइडिया लगता है, उसके ऊपर क्या करना है, तुमको लाइफ में आगे बढ़ना है। ओके, अब इसके ऊपर क्वेश्चंस क्या दिए हैं, तो हमको क्या करना है, यहाँ पर देखकर हमको इस इवेंट्स को अरेंज करना है। Michael cast the trot line far into the water, Michael painstakingly put together a trot line, सबसे पहले हमको यही दिया है। Michael reeled in his trot line succeeded in catching more fish, तो ये भी दिया है। Michael anchor the trot line to a stick that he plunged deep into the sand. तो सेकेंड, फोर्थ, फर्स्ट और थर्ड, इस तरीके का सीक्वेंस आएगा। Let us check the sequence. तो the sequence that we have over here is, सबसे पहले माइकल ने क्या किया, second, first, fourth and third. तो माइकल ने सारी तकलीफ़ें उठाकर जो है वो पहले हुक सब जगह बांध दिए, जाल जो है वो पूरी तरीके से बिछा लिया, राइट। उसके बाद क्या किया है, trot line far into the water, और फिर उसके बाद में मच्छियाँ पकड़ ली है, डीप सैंड में प्लंज करके आ गया और फाइनली उसने बहुत सारे फिशेस को कैच कर लिया। Moving on to the questions again, whether the following statements about Michael Dell are true. Michael Dell and his brothers grew up in the Gulf of Mexico. तो इसका आंसर क्या होगा, हमने पैसे जब भी देखा है, Michael Dell and his brothers grew up in the Gulf of Mexico. So the correct answer to this is false. Next we have is, over dinner Michael's family teased him for having caught no fish. So the answer is true. उसकी फैमिली जो है उसका मजाक उड़ा रही होती है, ये बोलती है कि किसी ने, कि तुमने इतना मेहनत करने के बाद भी मच्छी जो है वो नहीं पकड़ी है। Okay, next they say Michael fondly says that if one has a good idea one should try it. तो again the answer is true. अगर आपके पास कोई अच्छा आइडिया है तो आप हमेशा उसको ट्राई कर सकते हो। Michael's parents only imbued his two brothers with the desire to learn and drive to work hard. तो this is false. उन्होंने सिर्फ अपने दो बच्चों के ऊपर ध्यान नहीं दिया, माइकल के ऊपर भी ध्यान दिया है, उसको भी पढ़ने के लिए आगे बोला है। अप्रिसिएशन हम अभी आगे लिखने वाले हैं ना बच्चों, तो अप्रिसिएशन में उसमें आपको बता ही दूंगी पोएम का, right. And next we have is.
Okay, so the next we have is mention the details that the writer gave about Michael's family in the extract. यानी यहाँ हमको माइकल की फैमिली के बारे में क्या करना है, लिखना है। तो यहाँ पर हमने लिखा है माइकल की फैमिली के बारे में। Okay, from the extract we learn the following things about Michael's family. यानी कि माइकल की फैमिली में क्या है, ही हैड टू ब्रदर्स, जिसके बारे में ज़्यादा डिटेल्स नहीं दी गई है। उनके फादर के बारे में बताया, उनका नाम अलेक्जेंडर है, ऑर्थोडोंटिस्ट है। उनकी मदर का नाम दिया है जिसका नाम लोरेन है, और वो क्या थी, वो एक स्टॉक ब्रोकर थी। तो इतनी ही इन्फॉर्मेशन हमको यहाँ पर क्या की गई है, दी गई। Okay, Michael says if you think you have a good idea try it, do you agree और disagree, explain the view in detail. Yes I agree with Michael when he says, यानी कि सबसे पहले आपको क्या लिखना है, आप अग्री करते हो स्टेटमेंट से या डिसअग्री करते हो। तो आप अगर अग्री करते हो तो आपको लिखना है yes I agree with Michael when he says if you have a good idea try it. As we read the passage we realize that nothing would be achieved if people did not put their ideas into practice. जैसे जैसे हमने पैसेज को पढ़ा हमको समझ में आ गया कि कोई भी सक्सेस नहीं हो सकता जब तब तक नहीं हो सकता जब तक जो आइडिया है उसको आप इम्प्लीमेंट ना कर दो, प्रैक्टिस में ना ले आओ। Many great inventions wouldn't have been possible had people kept their great ideas to themselves. बड़े बड़े इन्वेंशंस जो आज हुए हैं वो पॉसिबल बिल्कुल भी नहीं होते हैं अगर लोगों ने सिर्फ अपने आइडिया को आइडिया अपने थॉट में ही रखा होता, उसको प्रैक्टिस में नहीं ले आते। तो To know whether our idea works we must first try it out. और ये जानना होगा कि हमारा आइडिया काम करेगा या नहीं करेगा, उसके लिए हमको सबसे पहले ज़रूरत किस चीज़ की होती है कि हम उस आइडिया को ट्राई करें। Okay, now we have do as directed, जिसके अंदर आपका ग्रामर पोर्शन है। Again it will be taken care by Vijay sir. Give the meaning of the following word or phrase and make a meaningful sentence. यानी कि इसका हमको मीनिंग देना है और उसी के साथ साथ हमको क्या करना है, इसे एक मीनिंगफुल सेंटेंस भी फॉर्म करना है। So we have have having achieved nothing. So the empty handed का मतलब क्या होता है, उसका मीनिंग क्या है कि आपने अभी तक लाइफ में कुछ अचीव नहीं किया है, ठीक है। Secondly it says, okay, secondly it says that कि आपको उसका सेंटेंस बनाना है। The policeman tried to catch the thief but remain empty handed. यानी कि पुलिस ने कोशिश की चोर को पकड़ने की but they remain empty handed. So that is how you are suppose to make it. Okay, अब सबसे इंपॉर्टेंट जो है हमको दिया है that is your summary writing. जैसे मैंने आपको सिखाया है समरी राइटिंग के लिए बच्चों हमको क्या करना है, समरी राइटिंग में अगर आप पैसेज को बहुत अच्छे से पढ़ चुके हो, उसका सेंट्रल आइडिया आपको अगर मिल गया है तो उसके बेसिस पर क्या करेंगे आप उसकी समरी जो है वो बनाएंगे। तो यहाँ पर हमने आपके लिए ऑलरेडी समरी जो है वो बनाई दी है। Inside the mind of Michael Dell, यानी ये हमने क्या किया, सबसे पहले हमने उनको एक टाइटल जो है वो दे दिया।
हमने क्या किया, सबसे पहले एक टाइटल जो है वो उनको दे दिया। ओके, देन हमने शुरुआत की 1977, जहाँ पर एक 12 साल का बच्चा जिसका नाम माइकल डेल है, उसने अपना सबसे पहला आइडिया जो है वो क्या किया, इम्प्लीमेंट किया। कैसे इम्प्लीमेंट किया उन्होंने? By putting together a trot line he caught more fish than the others in his family did all together. यानी उस दिन पूरी फैमिली को मिलाकर भी उसने सबसे ज़्यादा क्या किया, फिशेस पकड़ी थी। और फिर बोला गया है अब उनकी एज जब 29 है, he has become the fourth largest manufacturer of personal computers in America. देखो यहाँ पर जो जो इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है वही दी गई है। वो लोग डिनर करने बैठे हैं, सनसेट हो चुका है, सनराइज हो चुका है, ये पूरी कहानी जो है वो हमको मेंशन नहीं करनी है। His parents had imbued in him and his brothers the desire to learn and the drive to work hard. और उनके पेरेंट्स ने ही उनके अंदर क्या किया था, इस फीलिंग को इतना इंट्रिक करके रखा था कि तुमको लाइफ में कुछ करना है, और हमेशा उनको सपोर्ट भी किया है, माइकल डेल को भी और उनके दोनों ब्रदर्स को भी। Even at the age of 8, Michael was able to explain to a saleswoman why he planned on attending high school. यानी कि at the age of 8, जब वो 8 साल के थे तब उन्होंने क्या किया, एक सेल्स वुमेन को बताया कि क्यों उन्होंने प्लानिंग की थी हाई स्कूल को अटेंड करने की। तो that is how you all are suppose to write the summary. Okay, so summary is for 3 marks. तो इतना ही आपका समरी राइटिंग जो है वो होना चाहिए। Moving on to the next question. Okay, next जो हमारा क्वेश्चन आता है that is on mind mapping. Next question is on mind mapping. So read the pa-, paragraph given below and develop a mind map of your ideas in the form of main branch, sub branches and tertiary branches respectively. तो हमको यहाँ पर क्या करना है, हमको यहाँ पर क्या करना है, माइंड मैपिंग में सबसे पहले तो हम इस पैसेज को पढ़ लेंगे, उसके बाद जो है हम क्या करेंगे, हम माइंड मैपिंग यानी कि डायग्राम जो है उसको बनाएंगे। ओके, तो माइंड मैपिंग में हमारा ये पैसेज हमको क्या बोलता है, Our overall health comprises of physical as well as mental wellbeing. तो यहाँ हमको समझ में आ रही है दो चीज़, किसके ऊपर बात की जा रही है, हमारी हेल्थ से रिलेटेड है, फिजिकल और मेंटल वेलबींग के बारे में बात कर रहे हैं। Proper diet and various forms of regular exercise will ensure our physical fitness. यानी कि यहाँ पर बात हो रही है हमसे, हमारी हेल्थ से रिलेटेड। अब उसके अंदर उसका हिस्सा हमको बताया जा रहा क्या है, डाइट भी है और उसी के साथ साथ Exercise भी फॉलो करना है, फिजिकली फिट रहना होगा। तो Eating nutritious food and consuming a good amount of fluids keeps one hydrated and energetic. तो यहाँ पर क्या बोला जा रहा है, अगर आप न्यूट्रिशियस फूड खाओगे और उसी के साथ साथ अगर एक बहुत ही अच्छा अमाउंट ऑफ फ्लूइड यानी कि लिक्विड अपनी बॉडी में रखोगे तो हमेशा क्या रहोगे, हाइड्रेटेड रहोगे और एनर्जेटिक भी रहोगे।
We should not discount the role of regular sleep and adequate rest. और इसी के साथ साथ अपनी जो नींद है, रेगुलर स्लीप और जितना वक्त चाहिए आपको रेस्ट करने के लिए वो भी ज़रूरी है। तो आपको बोला जाता है कितना टाइम लगता है हमको रेस्ट करना हो तो a minimum of six to eight hours of sleep ensures focus and concentration, यानी कि छः से आठ घंटे की नींद जो है वो हमारे लिए क्या है, ज़रूरी है। Meditation is another great activity that helps us to fight stress and reduce anxiety. तो यहाँ पर मेडिटेशन के ऊपर भी हमको ध्यान देना है, जो हमको बोलता है जिससे कि स्ट्रेस हमारा कम होता है। Also in this day and age we have enough exposure to multiple sources of information. इसी के साथ हमको बताया जा रहा है कि कई सारे प्लेटफॉर्म्स हैं जहाँ से हमको इन्फॉर्मेशन है वो मिलती है। Hence we should never shy away from approaching our near and dear ones or seek a professional help. और इसी के साथ हमको बोला जा रहा है कभी शर्म नहीं करनी चाहिए हमको कि अगर हमको हेल्प चाहिए अपने नियर और डियर वन से, प्रोफेशनल हेल्प चाहिए। प्रोफेशनल हेल्प हमारे कौन कर सकते हैं, जो कि हमारे डॉक्टर्स होते हैं, न्यूट्रिशनिस्ट होते हैं, हेल्थ कोचेज होते हैं, फिटनेस कोचेज होते हैं। ये सारे हमारे फिजिकल और मेंटल फिटनेस के ऊपर क्या करते हैं, ध्यान देते हैं। There is also a plethora of information available on the internet about maintaining good health and lifestyle. इसी के साथ साथ आपको बता रहा है अगर अच्छी हेल्थ और लाइफस्टाइल के ऊपर आपको और इन्फॉर्मेशन चाहिए तो ऑनलाइन यानी कि इंटरनेट पर भी इन चीज़ों का क्या है, डेटा जो है वो अवेलेबल होता है। तो बेसिकली ये पूरा पैसेज हमको किस बारे में बात कर रहा है, इसका सेंट्रल आइडिया क्या है, it is talking about your physical fitness. Okay, it is talking about your physical fitness and your mental health both. सिर्फ और सिर्फ फिजिकल फिटनेस नहीं, मेंटल हेल्थ की भी यहाँ पर बात जो है वो हो रही है। नाउ लेट अस सी हमने इसका माइंड मैपिंग जो है वो किस तरीके से बनाया है। ओके, तो सबसे पहले हमने मिडल में क्या इंपॉर्टेंस दे दी इसकी, हमने बोल दिया कि हेल्थ इज़ वेल्थ। ओके, ये हमने एक टाइटल जो है वो इसको हमारे माइंड मैपिंग को दे दिया। अब यहाँ से हमने क्या किया, पूरा माइंड मैपिंग बनाना शुरू कर दिया, यानी जो भी इंफॉर्मेशन इस पैसेज में थी हमने किसी को भी एलिमिनेट नहीं करना है, सब कुछ इंक्लूड करना है। तो सबसे पहले फिजिकल फिटनेस की बात करें तो हमने शुरुआत कर दी है अपने यहाँ पर Exercise से। तो Exercise कौन सी कौन सी एक्सरसाइजेस हो सकती है, you can run, you can do gym, you can do yoga, you can do aerobics. तो ये सारी चीज़ें हमारे एक्सरसाइजेस में इंक्लूड होती है। फिर हम पहुँचते हैं अपने अगली तरफ जो कि आता है हमारा डाइटिंग। डाइटिंग में हम क्या कर सकते हैं, आप फ्रूट्स कंज्यूम कर सकते हो, वेजिटेबल्स कर सकते हो, फ्लूइड्स यानी कि लिक्विड्स ले सकते हो, जिससे कि फ़ायदा क्या होता है, पूरे दिन भर आप हाइड्रेटेड रहोगे, राइट। पूरे दिन आपके बॉडी में कुछ ना कुछ लिक्विड होना बहुत ही ज़रूरी है। ओके, नेक्स्ट आता है हमारा स्लीप। तो स्लीप से हमारा फ़ायदा क्या होता है, एक तो छः से आठ घंटे की नींद ज़रूरी है हमारे लिए, दूसरा हमको बोला जा रहा है हमारी प्रोडक्टिविटी जो है वो क्या होती है और ज़्यादा इम्प्रूव होती है, क्योंकि हम एनर्जेटिकली क्या करते हैं, काम करते हैं।
Okay, next it is talking about meditation. Meditation से क्या फ़ायदा होता है? It helps to fight stress and reduce anxiety. फिर आता है इन्फॉर्मेशन के रिसोर्स क्या है, तो दो रिसोर्स हमको बताए गए हैं, एक इंटरनेट और एक डॉक्टर्स है, न्यूट्रिशनिस्ट है, फिटनेस कोचेज है। तो हमने क्या किया, ऑफलाइन और ऑनलाइन में डिवाइड कर दिया। ऑफलाइन में कौन है, प्रोफेशनल्स है, फ्रेंड्स है, फैमिली है, और ऑनलाइन में क्या होता है, ब्लॉग्स एंड इन्फोग्राफिक्स होते हैं, सोशल मीडिया होते हैं, जिनके ज़रिए हम क्या कर सकते हैं, हम इन्फॉर्मेशन डिराइव कर सकते हैं। Okay, so this is how we are supposed to do mind mapping. Okay, moving to the next question which is our section 2, जहाँ पर हमारी पोयम जो है वो स्टार्ट हो जाती है। ओके, तो पोयम हमको दी है यहाँ पर, The earth that is sufficient, I do not want the constellations any nearer. I know they are very well where they are. I know they suffice for those who belong to them. Still here I carry my old delicious burdens. I carry them, men and women, I carry them with me wherever I go. I swear it is impossible for me to get rid of them, and I am filled with them and I will fill them in return. तो बेसिकली यहाँ पर जो है वो बहुत इंटरेस्टिंग सी हमारी पोएम यहाँ पर आई है। तो जो यहाँ पर हमको अभी क्या करना है, उसके हिसाब से हमको इस पोएम को अप्रोच करना है। Okay, choose the correct alternative in the context of the extract. Constellations mean, constellation का मतलब यहाँ पर क्या है, कॉन्स्टेलेशन का मतलब यहाँ पर क्या है, कॉन्स्टेलेशन का मीनिंग जो आता है यहाँ पर, that is influential group of people के बारे में यहाँ पर बातें जो है वो चल रही है। Earth is sufficient, I do not want constellations any nearer, यानी कि यहाँ पर बोला जा रहा है कि मुझे किसी भी इन्फ्लुएंशियल लोगों की ज़रूरत नहीं है। <coughs> Okay, question bank with solution, can we do that later, can we can we just practice what we are doing right now? Okay, एक टाइम पर एक चीज़ पर फोकस करोगे तो आप ज़्यादा अच्छे से समझोगे। अभी आप सबके सब क्वेश्चन बैंक की यहाँ पर बात करोगे अगर, तो it is just a waste of your time, right? Next that we have is star, हमने कॉन्स्टेलेशन का मीनिंग तो बता दिया। By old delicious burdens the poet means, poet का मतलब होता है, यहाँ पर क्या बोल रहा है वो, ओल्ड डिलीशियस बर्डन्स का मतलब यहाँ पर हमको बताया जा रहा है जो कि होता है हमारा sweet memories of the past, हमारे पास्ट की जो स्वीट मेमोरीज है उसके बारे में हम बात कर रहे हैं। Okay, next question that we have is explain the meaning of the following lines from the extract. I know they suffice for those who they belong, यानी कि यहाँ पर हमको इस लाइन का मतलब जो है वो क्या करना है, समझाना है। तो यहाँ पर दिया है the poet says that for people who belong to influential group of society are content with their routine lives. The poet however seeks freedom from that he can never find in a society governed by these influential people. यानी कि ये जो लोगों के बारे में बात हो रही है, जो बड़े-बड़े लोग होते हैं, तो मुझे कभी किसी का इन्फ्लुएंशियल, किसी की हेल्प की ज़रूरत नहीं पड़ने वाली है। मैं अपने आप में ही क्या हूँ, मैं अपने आप में ही काफ़ी हूँ, मुझे किसी की ज़रूरत जो है वो नहीं है। तो that is what the poet is trying to say.
Okay, next question that we have is personal response. The poet describes past sweet memories as old delicious burdens. Mention a sweet traveling memory of your own. यानी कि यहाँ पर पोएट ने बोला है कि उसके पास्ट में कुछ मेमोरीज रही होगी जिसको वो डिलीशियस बर्डन्स बोलता है। अगर आपके लाइफ में ऐसा कुछ है तो आपको भी क्या करना है, यहाँ पर एक्सप्लेन करना है। तो इस तरीके से आप अपना आंसर जो है वो यहाँ पर फ्रेम कर सकते हैं। ओके, अच्छा, यहाँ पर आपको क्या करना है, the road that leads to my home, जिसके ऊपर आपको खुद की एक पोएम जो है वो बनानी है। अब काफ़ी सारे बच्चे हैं जो बोल रहे हैं मैम अपने अंदर के पोएट को हम कैसे जगाएं, हम खुद से पोएम चार पाँच लाइन की कैसे बनाएं। सबसे पहले बहुत ज़रूरी है कि आप इसको समझ लो हेडिंग को, कि ये आपको क्या बोल रहा है। और ज़रूरी नहीं है आपको rhyming scheme A A A B C D ही फॉलो करनी है। ओके, आप अपने खुद की भी कोई राइमिंग स्कीम फॉलो करके इस पोएम को बना सकते हो। तो टॉपिक जो है वो हमको क्या दे रहा है, the road that leads to my home, वो रास्ता जो मुझे घर की तरफ ले जाता है। अब उसको आप क्या बोलोगे, at the end of the day when all work is done I seek to return to my quarters, यानी कि जब पूरा दिन मेरा काम खत्म हो जाता है तो मैं देखता हूँ कि कब मैं अपने घर पहुँचूँ। To be greeted by someone and to be loved and cared for, cared for. Okay, तो जब आप काम थकान रहती है, काम ख़त्म करते हो तो आपके मन में ऐसा रहता है कब घर जाओ, कब घर जाकर अपने घर वालों से मिलूँ, कोई तो हो जो मुझे गुड इवनिंग गुड मॉर्निंग जो भी आपकी विशेष होती है वो करे। To be greeted by someone and to be loved and cared for, full of joy are my steps after a hard day's labour. तो यहाँ पर जैसे ही मैं घर पे आऊँ कोई रहेगा विश करने के लिए तो मैं और खुशी खुशी अपने घर की तरफ क्या कर रहा हूँ, बढ़ रहा हूँ और आ रहा हूँ। And I will do it again and again for there is no return without leaving. और मैं ये चीज़ हमेशा करते रहूँगा अपने लाइफ में, क्यों? क्योंकि मुझे अपने घर जाना है, अपने काम के बाद अपने घर पर जाना है। तो इस तरीके से चार से पाँच लाइन में आप एक पोएम को लिख सकते हैं, कंपोज कर सकते हैं, जिसके लिए बहुत ज़रूरी है पोएम का टाइटल समझना, the road that leads to my home. Okay, so the next part that we are going to do is you have to write appreciation of the poem. Okay, appreciation of the poem. यहाँ पर क्वेश्चन में हमको दिया है poetic creativity, write 4 to 6 lines of free verse on the topic the road that leads to my home, express that it is a road to warmth and comfort. तो ऑलरेडी आपको क्वेश्चन में दिया होगा कि आपको क्या मेंशन करना है कि ऐसा घर जहाँ पर जाकर मुझे बड़ा सुकून और आराम मिलता है, तो उसको आप क्या करेंगे, उस तरीके से हमने अभी अभी देखा है कैसे हमको पोएम को अटेम्प्ट करना है। ओके, नेक्स्ट आता है हमको पोएम का अप्रिसिएशन लिखना है। तो ये जो पोएम है द इंच केप रॉक, इसका हमको क्या करना है, अप्रिसिएशन जो है वो लिखना है। तो पोएम को हम लोग बहुत अच्छे से समझ लेंगे कि पोएम क्या है, किस तरीके की है। ये हमारे सीन पोएम में से ही या अनसीन एक्सट्रैक्ट हमको नहीं दिया है, तो हमको हर एक पोएम के बारे में पता होना चाहिए। ओके, तो how are we going to write the appreciation of this poem. तो इस तरीके से हमने क्या किया है, पोएम के अप्रिसिएशन को लिखा है।
ओके, तो यहाँ हमने लिखा है द इंचकेप रॉक के बारे में कि इंचकेप रॉक सबसे पहले हमने यहाँ पर क्या बता दिया, किसने लिखा है, रॉबर्ट साउदी ने लिखा है, जो कि एक बलाड ऑफ सेवनटीन स्टैंजास है, यानी कि सत्रह स्टैंजा में ये पोएम जो है वो दी गई है। Also called quatrains as they are made of four lines each, और इसी के साथ इसको क्वाट्रेन्स भी बुलाया जाता है क्योंकि ये चार चार लाइन की पोएम्स जो है वो बनी है। The primary theme of the poem is that those who do bad things meet with a bad end at the hands of fate. यानी कि आप अभी यहाँ पर सेंट्रल आइडिया दे रहे हो कि ये पोएम एग्जैक्टली प्राइमरी थीम, इसकी बेसिक थीम क्या है, तो जो किसी के साथ गलत करता है अल्टीमेटली उसके साथ भी वो गलत चीज़ होती ही है। The idea of what goes around comes around is at the core of the poem, यानी जो करोगे जैसा करोगे वैसा भरोगे, तो ये एक सेंट्रल आइडिया हमारी पोएम का आता है। The ballad is composed in a narrative style and the rhyming couplets follow the rhyme scheme A A B B. तो यहाँ पर आपने क्या बताया है, कौन सी राइमिंग स्कीम यूज हो गई है वो बताया है। Poem also contains a lot of old English words. तो इस पोएम में कई सारे पुराने English के वर्ड्स भी लिए गए हैं। The poet embellishes his composition with a number of figures of speech such as, अब आप क्या बताएंगे कौन से कौन से फिगर ऑफ स्पीच का यहाँ पर यूज हुआ है, तो एलिट्रेशन हुआ है, एंटीथेसिस हुआ है, अपोस्ट्रोफ हुआ है, कॉन्सोनेंस हुआ है, एक्सक्लेमेशन हुआ है, इन्वर्जन है, मेटाफर है, ओनोमेटोफिया है, पर्सोनिफिकेशन है, रिपीटेशन, सिमिली, सिनेडॉक, ट्रांसफर, एपिथेट है। तो इस तरीके से इतने सारे फिगर ऑफ स्पीच का इस्तेमाल हमारी इस सेवनटीन स्टेंजास की पोएम में लिया गया है। Okay. The highlight of the poem is the vivid imagery of the bright shining sun and the beginning of that of hazy sky. यानी अब यहाँ पर जो है वो पूरे एनवायरनमेंट के बारे में बता रहा है कि शुरुआत जब हुई है तो बड़ा ही दिन जो था बड़ा ही ब्राइट था, सन जो है वो बड़ा चमक रहा था, उसी के साथ साथ स्काई भी जो था वो बहुत चमक रहा था, और at the end that of the steady ship, light waves, green ocean, birds wheeling around, sinking ship, डूबता हुआ जहाज, that the poet employs to convey message of the poetic justice. तो इसी के साथ साथ बता रहा है हमको पोएट पोएम में क्या हुआ है, जस्टिस हुआ है। Its smart usage makes the reader feel like they are a part of the scene being described. तो जो रीडर पढ़ रहे हैं उनको लगता है कि हम भी इसका एक हिस्सा है। Use of symbolism also adds to the beauty of the poem where the abbot is presented as a symbol of all that is good while Sir Ralph symbolizes the evil. तो यहाँ पर क्या है, गुड और एविल के बीच में दिया है। Good was Abbot of Aberbrothok और जो हमारा एविल था, हमारा विलन था, वो था Sir Ralph. Inchcape Rock is symbolic of the trap that Sir Ralph had laid down for others, which he himself fell into. यानी एक क्या था, एक ऐसा कुआं था जो सर रैल्फ ने दूसरों के लिए खोदा था, लेकिन खुद ही उस गड्ढे में क्या हुआ, गिर गया। Though the poem has been composed in the 18th century, the message conveyed by it is relevant even today. भले ही ये पोएम अठारहवीं सदी की दी हुई है, लेकिन आज भी जो इसका मैसेज है वो हमारी लाइफ में क्या होता है, इम्प्लीमेंट होता है।
Okay, then it says that the poem is uh, didactic in nature, meaning that it conveys a moral moral through the story depicted in it. यानी कि एक पोएम जो है वो क्या करे, एक मॉरल देने का काम कर रही है। तो इस तरीके से चार मार्क के लिए अगर आपको आता है तो इतना आपको पोएम के बारे में लिखना है। मुझे कॉलेज से हॉल टिकट नहीं रहा, सब कुछ करने के बाद भी बेटा हॉल टिकट नहीं मिल रहा, कॉलेज ही हेल्प करेगा। I can not help you in that. What is the problem, why the college is not giving you hall ticket? Point डाल के नहीं लिखे, विदाउट पॉइंटर्स अगर लिखोगे तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। चार मार्क के लिए लिखना है तो आप उसमें पॉइंटर्स में और ज़्यादा सोचोगे, इस तरीके से लिख लो, कोई प्रॉब्लम नहीं। Okay, moving on to the next question. अब आता है हमारा सेक्शन थ्री, जो कि आता है हमारा writing skills. Okay, writing skills जिसके अंदर Imagine that you have won two entry tickets to a popular drama at a theater near you this weekend. Draft a message in about 100 to 150 words to convey the incredible news to your best friend. यानी कि यहाँ पर आपको बोला गया है कि आपको जो है वो पॉपुलर ड्रामा की थिएटर की टिकट मिली है, आपको एक मैसेज बनाना है जिस मैसेज में आप अपनी फ्रेंड को क्या कर रहे हो, कन्वे कर रहे हो कि इस ड्रामा के लिए मुझे टिकट मिली है, तो आपको क्या करना है, अपनी फ्रेंड को मैसेज भेज के वर्चुअली आपको क्या करना है, उसको इस ड्रामे के लिए बुलाना है। ठीक है, तो ये हमारा पहला क्वेश्चन है, तो drafting of virtual message. Second है हमारा एसओपी, स्टेटमेंट ऑफ पर्पस। जैसे मैंने आपको बोला इन तीनों में से सबसे ज़्यादा आसान जो है वो है हमारा ड्राफ्टिंग अ वर्चुअल मैसेज। तो हमारा जो फोकस होगा वो किस पे होगा, वर्चुअल मैसेज को ड्राफ्ट करने के लिए होगा। तो यहाँ पर हमने क्या किया है, सबसे पहले आपको क्या लिखना है, वर्चुअल मैसेज आप जब भी फ्रेम कर रहे हो सबसे पहले आपको लिख देना है डेट। तो आपने वहाँ पर डेट जो है वो मेंशन कर दी है। अगर आपके क्वेश्चन में डेट नहीं दी होती है तो आपका जिस दिन एग्ज़ाम है आप उस दिन की भी डेट लिख सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। ठीक है, तो आपका पेपर होगा ट्वेंटी फर्स्ट फेब को, तो आप ट्वेंटी फर्स्ट फेब लिख सकते हैं, देर इज़ नो प्रॉब्लम। लेकिन अगर आपके क्वेश्चन में डेट दिया है तो आपको डेट लिखना है। ओके, तो सबसे पहले आपने यहाँ पर डेट लिख दिया, सेकंड आपने टाइम लिख दिया, फिर आपने अपनी फ्रेंड का नाम लिखा जिसको आप लेटर जो है वो, ये जो मैसेज है वो भेज रहे हैं। अब यहाँ पर आपने बता दिया कि मैंने पार्टिसिपेट किया था ऑनलाइन क्विज में पिछले हफ्ते, जिसमें कि मुझे बहुत ही अच्छा, बहुत ही खुशी हो रही है बताते हुए कि मैंने वहाँ पर क्विज जो है वो जीत लिया और जीतने के साथ मुझे क्या मिला है, मुझे दो टिकट्स मिली है पृथ्वी थिएटर की, जहाँ पर एक शो है जो कि एक प्ले है जो कि तुगलक नाम से है। तो मुझे उसके लिए क्या मिल गई है, टिकट्स जो है वो मिल गई है। The play will be perform this Sunday twenty second June at five P M. यानी कि आपने बता दिया कौन से डे पर ये प्ले रखा गया है, कौन से टाइम पर रखा गया है। फिर आप उसको बोलते हो I want you to come with me to the play because I think you will love it, let me know your reply. तो आप बोल रहे हो उसको क्या कि मुझे पता है कि ये बहुत ही खुशखबर की बात है कि मैं जो है वो जीत चुकी हूँ, मुझे टिकट्स मिले हैं, संडे को शो है पाँच बजे का, तो मैं जानना चाहती हूँ कि तुम मेरे साथ आओगी तो मुझे उस चीज़ के लिए क्या करो, रिप्लाई करो। और फिर लास्ट में जो है वो आपका नाम आ जाता है। ठीक है, तो इस तरीके से हम ड्राफ्टिंग अ वर्चुअल मैसेज को लिखते हैं।
ओके, 58% अटेंडेंस है, इसीलिए प्लीज़ मैम एनी सॉल्यूशन। तो एक सॉरी का लेटर लिख कर दे दो अपने कॉलेज में, बोल दो कि मैम सर प्रिंसिपल जो भी है एक सॉरी का लेटर दे दो उनको। ओके <coughs> ओके, नेक्स्ट जो है हमारा वो क्या है, वो हमारा एसओपी है। किस तरीके से हम एसओपी लिखते हैं, स्टेटमेंट ऑफ पर्पस, किसी दूसरी कॉलेज या यूनिवर्सिटी में एडमिशन देना हो तो। फिर आता है हमारा ग्रुप डिस्कशन। तो ग्रुप डिस्कशन का हमको टॉपिक यहाँ पर क्या दिया है, Imagine that you have recently discussed with your friends on mobile addiction. Write the same discussion in the form of dialogues that you have experienced. Write suitable dialogues for each participant, giving him his or her opinion on the given point. तो मोबाइल एडिक्शन के ऊपर आप लोगों को क्या करना है, आप लोगों को ग्रुप डिस्कशन करना है। तो मुझे तो लगता है ये तो आप लोग बहुत ही अच्छे से कर सकते हो ग्रुप डिस्कशन, राइट? यस, अगर आप ऐसे लिखोगे तो चलेगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है। ओके चलो, तो ग्रुप डिस्कशन में जहाँ पर आप लोग एक दूसरे से बात कर रहे हो और मोबाइल फ़ोन के एडिक्शन के ऊपर आप लोग क्या करते हो, डिस्कस करते हो। जहाँ पर कुछ लोग होंगे जो फेवर में बोलेंगे, कुछ लोग होंगे जो बोलेंगे कि हाँ उसको सही इस्तेमाल जो है वो करना चाहिए, राइट। जैसे ही हमारा लेक्चर होगा तो ये पेपर हम क्या करेंगे, आपके Telegram चैनल पर सेंड कर देंगे ताकि आप इसके आंसर की को रेफर कर सकें। ओके, बढ़ते हैं आगे अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम, जो कि आता है आपका ईमेल राइटिंग, रिपोर्ट राइटिंग और इंटरव्यू क्वेश्चंस। इसके अंदर दोनों ही इजी होता है, जो वो है आपका ईमेल राइटिंग और आपके इंटरव्यू के क्वेश्चंस। तो सबसे पहला ईमेल राइटिंग हमको बोलता है, draft an email in a proper format to be sent to a famous and distinguished personality in order to invite him और the prize distribution program organized by the college authorities and to be held at your junior college. आपके जूनियर कॉलेज में प्राइज डिस्ट्रीब्यूशन सेरेमनी है, तो आपको एक बॉडी बहुत ही बड़ी हस्ती को, पर्सनैलिटी को क्या करना है, क्या करना है आपको, आपको उनको क्या करना है, यहाँ पर उनको इनवाइट करना है, ठीक है। Give complete program schedule and details about the event. तो आपको उस इवेंट के बारे में डिटेल देना है। जब भी हम ईमेल कर रहे हैं, किसी को बुला रहे हैं, तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर एक मैसेज जो है वो ड्राफ्ट करने वाले हैं। ओके, नॉवेल हम पढ़ेंगे, बिल्कुल पढ़ेंगे, लेकिन पहले सेक्शन वाइज तो हम आगे बढ़ते हैं, ठीक है। ओके, तो इसका आंसर हम कैसे अटेम्प्ट करेंगे, देखो सबसे पहले हमको फॉर्मेट बना लेना है। फॉर्मेट के अंदर हम क्या करेंगे, हम यहाँ पर जिसको मेल सेंड कर रहे हैं हम उनका नाम लिख देंगे। सब्जेक्ट हम लिखेंगे, सब्जेक्ट में क्या मेंशन करेंगे कि हम सामने वाले पर्सनालिटी जो है जिनको हम इनवाइट कर रहे हैं उसको हम क्यों बुला रहे हैं, ठीक है। तो हमने यहाँ पर क्या लिख दिया है, invitation for prize distribution program at Metro Junior College. अपने कॉलेज का नाम लिख दिया आपने और आप उनको इन्वाइट क्यों कर रहे हैं उसका आपने रीजन सब्जेक्ट में मेंशन कर दिया है, ठीक है। Respected sir, I Miss Naila Mathur, the student union president of the Metro Junior College, on behalf of the college. बच्चों यहाँ पर टोन देखो आपकी किस तरीके की होनी चाहिए, किसकी आप बाहर के लोगों को बुला रहे हो, आपकी टोन बड़ी ही पोलाइट होनी चाहिए। जहाँ पर आप अपना इंट्रोडक्शन देते हो कि आप कौन हो, आपने स्टूडेंट यूनियन प्रेसिडेंट हैं, आपने उनको बुलाना है, आप कौन से कॉलेज को बिलोंग करते हो और आप अपने कॉलेज के बिहाफ पर उनको क्या कर रहे हो, बुला रहे हो।
Would like to take this golden opportunity to coordinate, cordially invite you to our college or on the eve of the annual festival for the prize distribution ceremony. अब यहाँ पर आपने उनको बोल दिया है कि हम आपको क्यों बुला रहे हैं, क्योंकि हमारे कॉलेज में प्राइज डिस्ट्रीब्यूशन सेरेमनी है, इसके लिए आपको बुला रहे हैं। हर साल हमारा कॉलेज क्या करता है, ये एनुअल फेस्टिवल जो है उसको ऑर्गेनाइज करता है, जहाँ पर सारे बच्चे अलग अलग पार्ट्स ऑफ इंडिया से आते हैं। वो लोग क्या करते हैं, प्रैक्टिकली कुछ चीज़ों को सीखते हैं, जहाँ पर हम चाहते हैं उनको नेशनल लेवल पर फेलिसिटेट किया जाए। This year the theme for the festival is electronics for all. तो यहाँ पर इस साल हमारी थीम क्या है, electronics for all, where participants from all the colleges will present a beginner level electronic kit model useful in daily activities. तो आप यहाँ पर उनको बताएंगे कि एग्जैक्टली क्या आपके इसमें होने वाला है। अनसीन थोड़ा सा हार्ड हो रहा है, okay no problem. Okay now आपने क्या करना है, प्रोग्राम के डिटेल्स जो है वो उनको देने हैं जिनको आप बुला रहे हैं। सबसे पहले आप वेन्यू दे देंगे, आपका मेट्रो जूनियर कॉलेज है, आपने डेट लिख देनी है, इवेंट्स लिख देनी है और हर एक इवेंट का टाइम आपको क्या करना है, मेंशन करना है। तो सबसे पहले वेलकम नोट होगा, लाइटिंग द लैम्प होगा। देखो यहाँ पर कहीं ना कहीं कंपेयरिंग जो है वो आ जाता है, फिर कंपेयरिंग में भी इसी तरीके का फॉर्मेट जो है वो बढ़ता है, ठीक है। प्रेयर सॉन्ग लिख दिया, इनॉग्रल डांस लिख दिया आपने, display of electronic models prepared by students, prize distribution ceremony, guest of honour speech, vote of thanks. तो ये सारा का सारा सीक्वेंस जो होता है बच्चों वो हमारा किसमें होता है, हमारे कंपेयरिंग में होता है। Okay, it would be a great honour for us if you would consider attending the program and would hand out the certificates and trophies to the winner. अब आप जब उनको बुला रहे हैं तो बुलाने के साथ साथ आपको कई सारी बातें उनको बतानी होती है कि आपने प्रोग्राम के सारे डिटेल्स दे दिए और आप ही के हाथ से हम क्या करवाएंगे, हम उनको जो अवार्ड जो डिस्ट्रीब्यूशन करवाना है वो आपके हाथों से करवाएंगे। ओके, फिर लास्ट में आपको लिख देना है योर्स ट्रूली नाइला माथुर। तो इस तरीके से आपने क्या कर दिया, आपने पूरी डिटेल्स देने के बाद लास्ट में अपना नाम जो है वहाँ पर मेंशन कर दिया। ओके, नेक्स्ट अगला जो क्वेश्चन है वो है हमारे रिपोर्ट राइटिंग, जो कि imagine you have visited the jungles of Nagarhole, write a report to be published in your college magazine in a local newspaper. तो आप नागरहोल के जंगल में गए थे तो वहाँ जाकर आपको अभी क्या करना है, वहाँ की पूरी डिटेल रिपोर्ट जो है वो आपको बनानी है। ओके, तो यहाँ पर हमने एक रिपोर्ट बनाई है जहाँ पर रिपोर्ट का फॉर्मेट कुछ इस तरीके से होगा बच्चों। जंगल्स ऑफ नागरहोल लिख दिया, यहाँ पर आपने स्टूडेंट रिपोर्टर हो अपना नाम लिख दिया, साइड में आपने डेट मेंशन कर दिया है जिस दिन आप रिपोर्ट बना रहे हो, और फिर आपने अपनी डेट के हिसाब से उस पूरे रिपोर्ट को क्या कर दिया है, प्रिपेयर जो है वो कर लिया है। इंटरव्यू में सभी सब्जेक्ट में काम आने वाले ऐसे क्वेश्चंस बताओ please, I need some. Interview जो है हमारा एक।
ये हमारा इंटरव्यू है जिसके अंदर हमको बोला गया है write a set of 8 to 10 questions to be asked to a social worker, take the help of following points. यानी कि सोशल वर्कर को आपको बुलाना, आपको उनका इंटरव्यू लेना है और कुछ 8 से 10 पॉइंट है जिसमें आपको क्या करना है, आपको उनको सवाल पूछने हैं। तो यहाँ पर आपको क्या दिया है, पॉइंट्स दिया है जिसकी मदद से आप क्वेश्चंस फ्रेम करेंगे। बच्चों देखो, अगर पॉइंट्स दिया रहेगा तो आप क्या करेंगे, उन पॉइंट्स के बेसिस पर ही क्वेश्चन फ्रेम करेंगे। आपने अलग क्वेश्चन रट्टोफाई करके रखा है और उसको आकर यहाँ पर पूछेंगे तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं चलेगा। ओके, तो यहाँ पर आप क्या करेंगे, इन पॉइंट्स के बेसिस पर क्वेश्चंस जो है वो बच्चों उनको पूछेंगे। सबसे पहले तो आपने बोल दिया गुड आफ्टरनून, गुड इवनिंग, उनको ग्रीटिंग दे दिया। उनका नाम लेकर आप बोलोगे कि आप अपना इंट्रोडक्शन दे रहे हो और उसी के साथ बता रहे हो कि आप अपने कॉलेज में उनको welcome कर रहे हो, और इसी के साथ साथ आपने क्या किया, इंटरव्यू को जो है वो शुरू कर दिया। तो चाइल्डहुड के बेसिस पर आपने सवाल किया कि आपने अपना बचपन जो है वो कैसे गुजारा है, आपके बचपन की कुछ अच्छी मेमोरीज या किसी तरीके का इंसिडेंट है तो वो आप बताएंगे, राइट। फिर आपने थोड़ा सा उनके एकेडमिक बैकग्राउंड के बारे में पूछ लिया, कौन से सब्जेक्ट्स पसंद है उस बारे में पूछ लिया, एकेडमिक एक्सपीरियंस जो है आपकी लाइफ में किस तरीके का आपकी पढ़ाई का इम्पैक्ट जो है वो आपकी लाइफ में थ्रू आउट जो है वो रहा है। उसी के साथ साथ help us understand if getting into social sector was a plan move और did it happen due to some trigger later in life. अब जब आप अपनी सोशल लाइफ में जो सोशल वर्कर बने हैं तो आपको उनको पूछना है कि कैसे आप एक सोशल वर्कर जो है वो बने हो, ऐसा लाइफ में कौन सा इंसिडेंट हुआ जिसकी वजह से आपको ये काम जो है वो करना पड़ा है, राइट। तो इसी तरीके से आपने कुछ क्वेश्चंस जो है वो फ्रेम कर रखे हैं किसके लिए, हमारे इंटरव्यू के लिए। नेक्स्ट आता है हमारा स्पीच राइटिंग, कंपेयरिंग और एक्सपेंशन ऑफ आइडियाज़, जिसके अंदर आपको स्पीच राइटिंग जो होता है वो थोड़ा सा इजी होता है, उसके बाद कंपेयरिंग जो है वो इजी होता है। तो स्पीच राइटिंग और कंपेयरिंग में आपको देखना है कि कौन सा आप ज़्यादा कन्वीनियंट हो, ठीक है। ओके, मूविंग अहेड, इस तरीके से आपको कुछ अपनी जो स्पीच राइटिंग है उसके अंदर पहले ग्रीटिंग करते हुए टीचर्स, फ्रेंड्स और आपके फैकल्टीज़ जो है उनको ग्रीट करते हुए आपको उस टॉपिक के ऊपर क्या करनी है, डिटेल लिखनी है। फिर है हमारा नेक्स्ट रिव्यू जो है वो आपको देना है। 5 मिनट का आपने यूट्यूब के ऊपर वीडियो देखा है, इंटरेस्टिंग प्लेसेस टू विजिट। अब आप इसके ऊपर क्या करेंगे, अपना रिव्यू जो है वो बनाएंगे। इसी तरीके से जैसे मैं हमेशा बोलती हूँ, सबसे आसान जो है वो अपील होता है। देखो अपील दिया है आपको किसके ऊपर बनाना है, चाइल्ड लेबर को रोकना है आपको। तो आपको कुछ पॉइंट्स दिए जो कि कवर करने हैं, basic education, lack of knowledge, behaviour, social thinking, effect of education, social behaviour requirements and appeal to society. तो आप किस तरीके से इसके आंसर को प्रेजेंट करोगे।
देखो इस तरीके से एक अपील जो है ना बच्चों हमको लिखना होता है, प्रोटेक्ट आवर चिल्ड्रन, जहाँ पर हमको पता है कि हम एक डायग्राम तो वहाँ पर कुछ बना नहीं सकते हैं, लेकिन कहीं ना कहीं हम यहाँ पर क्या कर सकते हैं, हम यहाँ पर कुछ अच्छे अच्छे वर्ड्स का यूज़ करते हुए, कुछ स्लोगन्स का यूज़ करते हुए हम उसको मेंशन कर सकते हैं। Protect our children, they are the future citizens of a nation, help them live a dignified life, speak up against child labor, they are too our, they are our children too. तो आप पहले से थोड़ा सा बच्चों के बारे में आपने बोल दिया, बोल देने के बाद में आप क्या कर रहे हैं, आप आगे जो है वो पढ़ रहे हैं। चाइल्ड लेबर के बारे में आप लिखेंगे यहाँ पर। ओके ओके, टेक्स्ट बुक लेसन को आप कितनी बार पढ़ोगे वो ज़रूरी नहीं है, टेक्स्ट बुक के लेसन्स को आपने कितने अच्छे से समझा है वो ज़रूरी है। तो आप टेक्स्ट बुक के सारे लेसन्स को अच्छे से समझ। Okay, moving ahead with the final, हमारा जो लिटरेरी जॉनरे है हम उसकी तरफ बढ़ेंगे। देखो यहाँ पर हमने क्वेश्चंस दिया है आपको, pick the odd element out, जहाँ पर हमने नॉवेलिस्ट के नाम लिखे हैं और आपको बताना है कि इनमें से कौन सा ऑड एलिमेंट है जिसको हम बाहर निकालेंगे। ओके, तो पहला दिया है अरुण जोशी, विक्रम सेठ, ग्राहम ग्रीन और किरण नागरकर। तो हम इसमें से किसको बाहर निकालेंगे? ऑड मैन आउट जो है वो कौन है हमारे? ग्राहम ग्रीन। क्यों? क्योंकि बाकी के सारे जो ऑथर्स मेंशन है वो इंडियन ओरिजिन के, लेकिन ग्राहम ग्रीन जो है वो इंडियन ओरिजिन के नहीं है। नेक्स्ट आता है हमारा place, period, theme, climate, lifestyle. तो इन सब में से हम किसको बाहर निकालेंगे? हम जो बाहर निकालेंगे वो है थीम को, क्योंकि all the others are details related to the setting of the novel. बाकी सब जो है वो नॉवेल की सेटिंग के हिसाब से है, प्लेस, पीरियड, क्लाइमेट और लाइफस्टाइल, लेकिन थीम जो है वो कम्प्लीटली अलग होता है। ओके, थीम जो है वो इसका हिस्सा नहीं है। Okay, next theme, plot, character, novella. अब नॉवेला बाहर आ जाएगा, क्यों बाहर आ जाएगा? क्यों? क्योंकि बाकी सब जो है वो नॉवेल या नॉवेला का ही हिस्सा है, तो बाकी सब जो है ऑलरेडी उसका हिस्सा है, तो नॉवेला बाहर होगा, बाकी सब नॉवेल का हिस्सा है। अपील मीन्स एडवर्टाइजिंग होती है क्या? It is a sort of advertising, लेकिन ये एडवर्टाइजिंग ऐसी है जहाँ पर आप किसी चीज़ की रिक्वेस्ट जो है वो कर रहे हैं। Okay okay, next is horror, mystery, picaresque and thriller. तो इसमें से पिकरेस्क्यू बाहर आएगा, क्यों? क्योंकि picaresque is a type of novel while others are types of gothic novel. बाकी सब गोथिक नॉवेल है और पिकरेस्क्यू एक अलग ही टाइप होता है नॉवेल का। तो पिकरेस्क्यू हमने क्या कर दिया, बाहर निकाल दिया। Okay, next that we have is arrange the following events, novels और राइटर्स इन क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर। अब हमको याद रखना होगा इसके लिए। इसके लिए हम कोई और टेक्निक नहीं इस्तेमाल कर सकते हैं। यहाँ पर हमको क्या करना है, यहाँ पर हमको अच्छे से ध्यान में रखना होगा कि कौन से कौन से इवेंट्स कभी हुए हैं, कौन सा नॉवेल कौन सा ऑथर कब आया है। तो इस तरीके से हमने सबसे पहले हमको दिया हुआ है राजमोहन वाइफ बाय बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय के बारे में, rise of famous Indian trio के बारे में दिया है, फिर दिया है नयनतारा सहगल, अरुण जोशी, मनोहर मलगांवकर, और फिर लास्ट में आता है अरुंधति रॉय, किरण देसाई और किरण नागरकर। तो इस तरीके से नॉवेल्स में हमको जो उनका सीक्वेंस है वो लिखना है। वर्चुअल मैसेज छोड़ के बाकी सबके लिए बॉक्स बनाना है क्या? अपील के लिए आपको बनाना है, that is for sure. Appeal के लिए आप बनाएंगे, यस ऑफ कोर्स पेपर में आएगा तभी तो हम कर रहे हैं। नॉवेल आपको हार्ड लगती है, लेकिन नॉवेल के सेक्शन में ना बेटा किसी तरीके की कोई ऐसी ट्रिक नहीं है जो काम आ सकती है। आप एक तरफ कर सकते हैं सारे इंडियन ऑथर्स को मेंशन कर सकते हैं, एक तरफ आप सारे बाहर जो बाहर के नॉवेल्स है उस नॉवेलिस्ट है उनका नाम जो है वो आप मेंशन कर सकते हैं। तो फिर आपको एक ध्यान में रहेगा कि इंडियन ऑथर्स कौन है और बाहर फॉरेन के ऑथर्स जो है वो कौन है। नॉवेल के लेक्चर्स ऑलरेडी हमारे अपलोड है। Appeal does not mean invitation, appeal is a form of request बच्चों, it is a form of request जहाँ पर आप कोई सोसाइटी के लिए कोई डोनेशन या कोई चैरिटी वर्क के लिए लोगों से अपील करते हो, एक सोशल काम के लिए होता है basically. Okay, next that we have is, तो आपको यहाँ पर क्या करना है, अब आपको आता है क्वेश्चन नंबर बी जो कि आता है 4.2 से, जहाँ पर आपको जो दिया गया है उसके अंदर से टू सर्व विथ लव 4.2 उसके अंदर से हमको क्वेश्चन पूछा जाएगा, तो वहाँ पर हमको उसका आंसर जो है वो लिखना है। ओके, ड्राफ्ट और वर्चुअल मैसेज के लिए डेफिनेटली बनाना है आपको बॉक्स। 4.1 से सिर्फ ऑब्जेक्टिव्स क्वेश्चन आते हैं, ब्रीफली आपको उसके अंदर कुछ भी नहीं आने वाला है, जो भी आएगा 4.2, 4.3, 4.4 से ही आएगा। Okay, so kindly make a note of all these things. 4.1 is completely objective based, MCQ based. Yes, almost आपको टेक्स्ट बुक के पीछे के ही क्वेश्चन जो।
4 ऑफ 4 नहीं मिलता है बेटा, बेस्ट आपको 3.5 ही मिले। 4.4 के लिए बोलिए कुछ, तो 4.4 क्वेश्चन किए है। Name and explain the leading character in the extract और interpret and write in brief, जो कि डी है आपका वो आता है आपके 4.4 से। द साइन ऑफ 4 जिससे पूछा गया है, इसी के रेफरेंस में आपको देखो एक क्वेश्चन जो दिया है, interpret and write in brief the theme wealth in the light of the novel. Novel के रेफरेंस में आपको वेल्थ के बारे में जो है वो बताना है, तो जो कि यहाँ पर मेंशन किया है। तो कैसे ये स्टोरी जो है वो शुरुआत हुई थी आगरा के ख़जाने के साथ में, कौन से कौन से कैरेक्टर्स इसके अंदर इन्वॉल्व थे, कैसे एक, एक जोनाथन स्मॉल की वजह से कितनी लाइफ जो है वो इफ़ेक्ट हुई थी, तो ये सारी चीज़ें जो है वो इसमें मेंशन करनी है आप। बेटा आप लोगों को जो क्वेश्चन आते हैं वो दो-दो मार्क्स के लिए आते हैं, तो आपको कितना पेज कवर नहीं करना है, ठीक है। यहाँ पर आप जो ध्यान देंगे, आप जो इन चीज़ों के अंदर ध्यान देंगे वो क्या होगा कि आपने एग्जैक्टली जो स्टोरी है उसकी जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है वो कवर किए हैं, थीम, कैरेक्टर हर एक को समझा है, हर एक को मेंशन किया है, इन चीज़ों के ऊपर आपको ध्यान देना। पर मैं कॉपी कैसे करें, दैट्स अ गुड क्वेश्चन। पर मैं मिस्टेक्स कैसे अवॉइड करने हैं, देखो बच्चों जब हम नर्वस होते हैं तो मिस्टेक्स तो थोड़ी बहुत हम लोगों से हो ही जाती है, तो आपको यहाँ पर क्या करना है, टेंशन नहीं लेना है, स्ट्रेस नहीं लेना है, और अगर आप लोगों से मिस्टेक हो रही है तो बहुत ज़्यादा स्क्रिबल नहीं करना है आंसर शीट पे। आपको आप लोग डेफिनेटली जो सेक्शन चाहिए आप कर सकते हैं, लेकिन इतना याद रख लेना 3.1 इधर लिखा है, 3.5 वहाँ लिखा है, ये नहीं करना है। जो आपको पता है सीक्वेंस में आप उसके लिए पेज छोड़ दीजिए और आप आगे जो है वो कंटिन्यू कर देंगे। ओरल से कितने मार्क्स मिलते हैं एवरेज? हर कॉलेज का मैनेजमेंट 15 मार्क्स आपको देगा ही देगा। आंसर ओन वर्ड में लिख सकते हैं क्या? ओन वर्ड में लिखो, लेकिन it has to be with reference to the, uh, theme, आप उससे हटकर बात नहीं कर सकते हो।
और पैराग्राफ क्वेश्चन दी ड्रेस जो है वो आ सकता है, क्योंकि ये दो साल उसको ओमिट करके रखा हुआ था, तो जो ड्रेस है ना, येलो ड्रेस वाला जो हमारा चैप्टर है वो अच्छे से करके जाना, क्योंकि उसकी लैंग्वेज इतनी टेक्निकल है कि उसमें से आने का चांसेस है आपको। नॉन टेक्सचुअल ग्रामर मैम कैसे करें? नॉन टेक्सचुअल ग्रामर जो है बच्चों वो आप लोग आपको हर चैप्टर के बाजू में देखो, आपके टेक्स्ट बुक के सामने सेक्शन वन टू थ्री फोर है ना, उसमें दिया है कि कौन से कौन से ग्रामर ज़्यादा आ सकते हैं, आपको पूछे जा सकते हैं, तो उनकी आप ज़्यादा अच्छे से तैयारी कर लीजिए। Can we start the paper from the end, that is from the novel question? Yes, you can definitely. Comments are scrolling. Yes, new dress by Virginia Woolf. Travel जो चैप्टर है, why we travel is also an important chapter. इसमें आपको लैंग्वेजेस का थोड़ा सा ध्यान देना होगा। बेटा कितना लाइन लिख सकते हैं, अब लाइन तो जो है वो चेंज होते जाएगी ना, जैसे कि अगर मैंने यहाँ पर कुछ दस से पंद्रह लाइन लिखी है, अब आपकी हैंड राइटिंग स्पेलिंग वो सब पे भी तो डिपेंड करता है। मैं आपको पंद्रह लाइन बोल दूंगी, आपकी हैंड राइटिंग की वजह से सिर्फ दस लाइन हुई तो और दो लाइन आप सोचते बैठोगे। तो अप्रिसिएशन में कभी भी पोएम की सारी चीज़ें कवर हो रही है या नहीं हो रही है उस पर ध्यान दो, कितने लाइन्स में पोएम लिखना है उसके ऊपर ध्यान मत दो। पेपर विल बी ईजी, क्या पढ़ के जाओगे तो सब ईजी है, पढ़ कर नहीं जाओगे तो इट विल बी डिफिकल्ट. 4.1 नहीं किया तो चलेगा। अरे बच्चों उसमें से एकदम ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस आते हैं और बहुत ही आसान क्वेश्चंस आते हैं, कर लो थोड़ा सा। जैसे कि एक मार्क क्यों गंवाना इस चीज़ के लिए कि कौन सा ऑथर जो है वो ऑड मैन आउट में आपको ढूंढ कर निकालना है, राइट। तो समझ लो ना, छोटी छोटी चीज़ों को समझ लोगे तो दो मार्क्स तीन मार्क्स आप हाथ से ऐसे ही छोड़ रहे हो। नॉवेल बताओ प्लीज़, नॉवेल के क्वेश्चंस। नॉवेल में सब कुछ इंपॉर्टेंट है, नॉवेल में से कुछ भी ऐसा नहीं है कि एक्सक्लूड किया जाएगा। तो टू सर्व विथ लव एक अच्छे से कर लेना और हमारा साइन ऑफ फोर अच्छे से कर लेना, ये बहुत ज़रूरी है। और हमारा सोपी वाला चैप्टर मत भूलना, वो भी बहुत अच्छा था। Writing Skills कमज़ोर है तो Writing Skills के लिए आप मेरे लेक्चर्स देख लीजिए एक बार, बहुत सारे लेक्चर्स अवेलेबल है यूट्यूब के ऊपर। आपको जो लेक्चर लगता है कि आसान भाषा में आपको समझ में आ गया, आप उसको रेफ़र करके अपने खुद के पॉइंट्स बना लीजिए और समरी लिखते वक्त उसको ध्यान रखिए।
हाँ ठीक है, मैं Hemal Sir को बोल दूँगी आपके हॉल टिकट के लिए। ये start from section D then section, okay. Paper में टाइम मैनेजमेंट मैंने ऑलरेडी वीडियो जो है वो अपलोड कर लिया है। याद रखना 180 मिनट्स हमको मिले हैं, प्लस 10 मिनट्स और एक्स्ट्रा मिले हैं, दैट मीन्स 190 मिनट्स है हमारे हाथ में। लेकिन आपको जो ट्रिक मैंने बताई उससे आप 150 मिनट्स, 55 मिनट्स, 160 मिनट्स कवर कर लो। बाकी के 25-30 मिनट से वैसी चीज़ में निकालना है कि हमने सारे क्वेश्चंस को अटैम्प्ट किया है, क्वेश्चन नंबर सही लिखा है, जहाँ पर हमको अच्छे से पेन, पेंसिल और स्केल से बनाना चाहिए था जो कुछ भी, वो सब हमने किया है या नहीं किया। इन चीज़ों के ऊपर आप ज़्यादा ध्यान दें। सबसे ज़्यादा स्कोरिंग आपका, अ, जो सेक्शन 3 होता है राइटिंग स्किल 16 मार्क्स के लिए होता है, आप उसको पकड़ लो। और 12 मार्क के लिए आपका सीन होता है पैसेज। ये अगर आपने टेक्स्ट बुक को अच्छे से समझ लिया तो सीन पैसेज और सीन पोएम आपके हाथ से कहीं नहीं गई। तो 12 मार्क्स आपको सेक्शन 1 से मिल जाते हैं, 16 मार्क्स आपको सेक्शन 3 से मिल जाते हैं, तो आराम से आप कमा सकते हो। मैनी टाइम्स हमको पैसेजेस में वर्ड मीनिंग नहीं पता होता है, तो बेटा इसके लिए तो आपको अपनी वोकेबुलरी ही इंप्रूव करना, no one is going to help you in that sense. ठीक है, तो हम Telegram के चैनल पर आपके जो है नॉवेल के सारे जो भी आंसर्स हैं वो फॉरवर्ड कर देंगे आप। All the chapters will be forwarded to you all. तो इसी के साथ बच्चों आज का जो अपना सेशन है वो हम कंप्लीट करेंगे, ओके। और मिलते हैं आपको कल हमारे लाइव सेशन में, जहाँ पर हम फिर से एक बार आपके सवालों के जवाब के लिए ज़रूर आ जाएंगे। तो till then stay tuned to our channel and meeting you all very soon. Thank you very much for today's session.